GAUTAM BUDDHA.
GAUTAM BUDDHA.
कपिलवस्तु हिमालय की गोद में
कपिलवस्तु हिमालय की गोद में बसा एक छोटा सा राज्य था।
बसा एक छोटा सा राज्य था। वहाँ के राजा का नाम
वहाँ के राजा का नाम
शुद्धोधन था।
शुद्धोधन था।
उस दिन
उस दिन
पूरे कपिलवस्तु में
पूरे कपिलवस्तु में प्रसन्नता का वातावरण था।
प्रसन्नता का वातावरण था। रानी महामाया ने एक सुंदर राजकुमार को
रानी महामाया ने एक सुंदर राजकुमार को जन्म दिया था।
जन्म दिया था। राजकुमार
राजकुमार का नवजात
नवजात नहीं का जन्म हाँ का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था।
का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था।
बालक के माता पिता ने बड़े चाव से
बालक के माता पिता ने बड़े चाव से अपने नवजात शिशु का नाम सिद्धार्थ रखा।
अपने नवजात शिशु का नाम सिद्धार्थ रखा। पुत्र के जन्म शुभ अवसर पर
पुत्र के जन्म शुभ अवसर पर राजा राजा शुद्धोधन ने सार्वजनिक भोज का आयोजन किया।
हाँ राजा शुद्धोधन ने सार्वजनिक भोज का आयोजन किया। राज्य के सभी सामान्य तथा गणमान्य नागरिकों ने इस भोजन में सहभागिता की।
राज्य के सभी सामान्य तथा गणमान्य नागरिकों ने इस भोजन में सहभागिता की।
इस भोजन में एक सन्यासी भी आया था।
इस भोजन में एक सन्यासी भी आया था।
उसने
उसने
भविष्यवाणी की कि राजकुमार बड़ा होकर एक महान सम्राट अथवा जगत प्रसिद्ध सन्यासी बनेगा।
भविष्यवाणी की कि राजकुमार बड़ा होकर एक महान सम्राट अथवा जगत प्रसिद्ध सन्यासी बनेगा।